जब अपने भक्त की जान बचाने के लिए साई बाबा हुए 20 सड़क में प्रगट उनका असली रूप देखकर लोगों के छूटे पसी ने आप देख रहे हैं साई जीवन माला वस्तो यहाँ बात है लोंगानपूर के एक छोटे से गाओं की जहाँ पर सुभम नाम का एक साई बाबा का भक्त रहा करता था वह साई बाबा का बहुत बड़ा भक्त था अर गुरुवार को कुट्टो को बिस्कित खिलाया करता था और वहाँ पर गरीब लोगों को भोजन क यह देखकर साई बाबा की असीन क्रिपा उस पर होने लगी सुभम की अच्छी जगा नौकरी लग गई वहाँ पर वे अच्छा खासा कमाने लगा एक दिन रात में 11 बजे बहुत ही जोरों की बारिश होने लगी और वे अपने घर के लिए निकल गया उसे लगा कि मेरे पहु बहुत ही तेज गती से आ रहा था उस ट्रक और शुभम की बाईक की टकर होने ही वाली थी तब ही अचानक बहुत ही विशाल सरीर के साथ साई बाबा आकर खड़े हो गये ये बात खुद उस ट्रक ड्राइवर ने बताई वे बताते हैं कि कभी भी हम अगर ट्रक में ब्रेक लगाना होता है तो हम बहुत ही धीरे धीरे करके ब्रेक लगाते हैं तब जाकर हमारे ट्रक कंट्रोल में आता है लेकिन हैरानी वाली बात तो ये थी कि मैंने साई बाबा को देखकर ब्रेक नहीं लगाया फिर भी वे ट्रक अचानक से कैसे रुग गया ये बात वो ट्रक ड किहा उस्केटारों में रोकने की कोशिश की। मैंने उस बाइक वाले शक्ष को बहुत ही तेज गती से इशारा उसे मैंने उस लड़के घब बडा झाल कि अब सब्द क माम वाल में घजा धा枃ac formula कि मैंur इंए देख कर मैं थोड़ा सा घबरा गे डाइगा और मैं उस लड़के को यही बताने लगा कि आज श्वयम तुम्हारी जान साई बाबा ने बचाई है। यदि वो बीच में नहीं आते तो तुम्हारे बाईक और मेरे ट्रक का बहुत तेज गती से बहुत ही गंदा दुरघटना हो सकता था। जिसमें आज शायद हम दोनों नहीं बच पाते। जब मैं ट्रक से आगे ही आ रहा था तभी मेरे सामने अचानक साई बाबा प्रकट हो गए। और अपने ही आप ट्रक के ब्रेक लग गए। यह सुनकर सुभम को खुशी भी हुई और हैरानी भी हुई। सबसे पहले उसने सा मैंने कभी भगवान को नहीं देखा था और नहीं महसूस किया। लेकिन शायद आप की सची भक्ती के वज़े से ही मुझे आज साक्षात साई बाबा के दर्शन हो गए। रत्राइवर सुभम का धन्यवाद करने लगा। फिर सुभम ने बताया कि जब मैं हाइवे पर था तब मुझे महसूस हुआ कि अचारक से मेरी बाइक बहुत ही फारी हो गई है। लेकिन मैंने उसे अपना भ्रम माना। लेकिन आज इस बात को मैं सच मानता हूँ कि भक्ती में ही शक्ती है जिसका उधारन आज मैंने देख लिया। आज से मैं भी साई बाबा को अपने दिल जरू किजिएगा। हम मिलेंगे एक और नी खास वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।